आप सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर स्वागत है। आज हम सभी वीडियो लेकर आए हैं वेस्ट बंगाल बोर्ड क्लास ट्वेल्व के सभी स्टूडेंट के लिए। तो जितने भी स्टूडेंट क्लास ट्वेल्व में है वेस्ट बंगाल बोर्ड में, जिनका 16 मार्च को इंग्लिश का एग्जाम है, वे सभी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग इंग्लिश का important poem Asleep in the Valley का डिस्कस करेंगे। Asleep in the Valley के जितने भी MCQ SAQ questions important हैं, साथ ही साथ लॉन्ग क्वेश्चन सभी का डिस्कशन वीडियो में किया जाएगा। अगर चैनल पर नए जुड़े होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ज़रूर, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, क्योंकि अभी से लेकर एग्जाम तक आप सभी को कई सारे महत्वपूर्ण वीडियो मिलेंगे। हमारे चैनल पर कई सारे लाइव क्लासेस कराए गए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए आज के इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं, पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन है, Who was the poet of the poem Asleep in the Valley? Asleep in the Valley जो पोएम है उसके पोएट कौन है? तो आर्थुर रिम्बॉड, आर्थुर रिम्बॉड इसके पोएट है। दूसरा है, write the full name of Arthur Rimbaud. Arthur Rimbaud का पूरा नाम क्या है? तो आर्थुर रिम्बॉड का पूरा नाम है जीन निकोलस आर्थुर रिम्बॉड। तीसरा question, the smile of the soldier in the poem Asleep in the Valley is. तो स्माइल कैसा बताया गया है? तो स्माइल जेंटल बताया गया। कैसा हंसी है? जेंटल हंसी है, ठीक है। और कंपेयर किससे किया गया अगर पूछेगा तो एन इन्फेंट, एक छोटे नवजात बच्चे, मासूम बच्चे के तरह। चौथा question, one hand of the soldier is on his, यानी सैनिक का एक हाथ कहाँ पर है? तो इसके ब्रेस्ट पे है, यानी यहाँ पे चेस्ट होना चाहिए था, लेकिन कविता में ब्रेस्ट दिया है तो ब्रेस्ट ही याद रखिए, छाती पर उसका हाथ है। The soldier pillow made of, soldier का जो तकिया है बना हुआ है किससे? फर्न से, यानी कि रुई से बना हुआ है। तकिया किससे बना हुआ है? रुई से बना हुआ है। छठा क्वेश्चन है, the mark of wound of the soldier, यानी मार्क जो है सोल्जर का कहाँ पर है? गोली का मार्क कहाँ पर है? वंड मतलब गोली का घाव, यानी बुलेट, बुलेट वंड, बुलेट मतलब गोली, वंड मतलब घाव का निशान कहाँ पर था? तो इन हिज साइड, उसके साइड में था। सातवां question, the stream flow through, जो स्ट्रीम है कहाँ बह रही है? तो स्मॉल ग्रीन वैली में, ये स्मॉल ग्रीन वैली में बह रही है। आठवां question, the poem Asleep in the Valley is a, ये पोएम, ये कविता क्या है? ये एक सोनेट है। क्या है? सोनेट है। नौवां question, the phrase long strand of silver mean, long strand of silver जो है कहा गया द स्ट्रीम को, यहाँ जो स्ट्रीम बह रही है उसको कहा गया लॉन्ग, क्या कहा गया? Long strand of silver. अगला है दसवां question, the soldier lies with, soldier लेटा हुआ है, कैसे लेटा हुआ है? तो ओपन माउथेड। कैसे लेटा हुआ है? ओपन माउथेड। ग्यारहवां क्वेश्चन, Asleep in the valley is a poem about, यह पोएम किस बारे में है? तो वार यानी फ्यूटिलिटी ऑफ वार के बारे में है। The setting of the war asleep in the valley goes back to, तो 1870 यूरोप, 1870 के यूरोप वार की घटना को दिखाया गया है इसमें। 13 नंबर क्वेश्चन है, the soldier is lying asleep with his feet among the, यानी सैनिक का जो फीट है, उसके जो पैर हैं वो फ्लावर के ऊपर हैं, फूलों के ऊपर। The two red holes depict, दो रेड हॉल क्या दिखा रहा है? तो बुलेट वॉन्ड, बुलेट वॉन्ड्स का मतलब गोली के घाव को दिखा रहा है, गोली के निशान को दिखा रहा है। 15 number question, the valley where the soldier lying, सैनिक कहाँ लेटा है? अ स्मॉल ग्रीन वैली में। 16 number question, why is soldier pale, soldier pale क्यों है? बिकॉज ही वाज डेड, वह की मरा हुआ है, इसीलिए इसका शरीर पीला पड़ गया है, शिथिल हो गया है, स्थिर हो गया है शरीर, इसीलिए। 17 number question, what is describe as gentle without guile, यानी जेंटल विदाउट गाइल किस चीज़ को डिस्क्राइब किया गया है? तो यहाँ पर आंसर होगा इसका, the smile of the dead soldier is describe a gentle without guile, यानी हंसी जो है मरा हुआ सैनिक का उसको दिखाया गया है, एक नवजात बच्चों की तरह मासूम और निर्दोष वाला हंसी। 18 number, why does the poet ask nature to keep the soldier warm, क्यों कवि ने कहा नेचर को, प्रकृति को कीप मतलब रखने के लिए, सैनिक को गर्म रखने के लिए क्यों कहा? तो इसका आंसर होगा the poet ask the nature to keep the soldier warm because he should catch cold, क्योंकि उसे जाड़ा लग जाएगा, ठंडी लग जाएगा, इसीलिए उसे क्या करो, बचा के रखो। 19 नंबर क्वेश्चन है, how is the grass in the valley, यानी वैली का जो, घाटी का जो घास है उसका वर्णन करना है। तो grass in the valley is plenty of bright green grass, plenty मतलब बहुत सारा था, ब्राइट चमकीला ग्रीन ग्रास। इक्कीस नंबर, बीस नंबर क्वेश्चन है, what role played by the sun ray, यानी सूरज का जो रोशनी है, किरण है, वो क्या कर रहा है? तो the sun ray fill up the valley with light, fill up मतलब भर दे रहा है घाटी को पूरा। What is under the young soldier head, young soldier जवान सैनिक के सिर के नीचे क्या है? तो there is a pillow made of fern, एक तकिया है जो कि फर्न रुई का बना है, उसके माथा के नीचे यंग सोल्जर हेड। 22 number question, describe the bed on which the soldier is asleep, जहाँ पे सैनिक लेटा हुआ है उसका बेड का वर्णन कीजिए। तो bed on which the soldier lies asleep warm है, ग्रीन है एंड सनसॉफ्ट है, ठीक है, तीन तरह का है।
तेईस number question, what are in the soldier side, soldier के साइड में क्या है? तो in the soldier side there are two red hole, दो रेड होल। चौबीस number question, what expression does the soldier have on his face, soldier के फेस पे कैसा एक्सप्रेशन था? तो the soldier have a gentle and innocent smile on his face. अगला है, what is the theme of the poem Asleep in the Valley, इस पोएम का, इस कविता का थीम क्या था? तो मेन आंसर है futility of war is the theme of the poem Asleep in the Valley. तो फ्यूटिलिटी ऑफ वार जो है इसका मेन थीम था। तो यहाँ पर हम लोगों ने जाना Asleep in the Valley के सभी important MCQ SAQ question. इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी का एग्जाम में यहाँ पर तीन नंबर पक्का हो जाएगा, क्योंकि Asleep in the Valley से एक MCQ आएगा, दो SAQ आएगा। तो बात करें टोटल, तो टोटल आपका तीन नंबर इसी वीडियो के द्वारा कवर हो गया। इसी तरह के हर एक लेसन के अलग-अलग वीडियो इंग्लिश के भी मैं लेकर आऊँगा, साथ ही साथ अन्य सब्जेक्ट का भी। अगर आपको लेसन समझना होगा तो लाइव क्लासेस चैनल पर हैं उपलब्ध, उस लाइव क्लास को देख के वहाँ से लेसन को समझ लीजिए। लेकिन जितने भी important MCQ question, SAQ question, long question है, उसका डिस्कशन वीडियो में मिलेगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आप सभी तक नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए, चैनल पर जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।